नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? I hope आप लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होकर अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। दोस्तों आज हम लोग सीखेंगे हिंदी भाषा का सेकेंड पार्ट होगा लेक्चर, जो हम जानेंगे कि अक्षर क्या होते हैं, वर्ड क्या होते हैं और शब्द क्या होते हैं, वाक्य क्या होते हैं, इन सभी के बारे में हम डिस्कस करेंगे और एक एक क्वेश्चन को भी समझेंगे। ओके दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। ओके, जैसा कि आप लोग पहले लेक्चर नहीं समझे थे, भाषा होता क्या था, भाषा के बारे में क्या है, भाषा की कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती है, विशेषताएं क्या होते हैं, तो आप पहली वीडियो को देख लीजिएगा, वॉच कर लीजिए, क्योंकि वहाँ से आपकी कुछ जो डाउट था आप क्लियर कर लेंगे। कुछ बच्चे कमेंट बॉक्स में पिन किए हैं कि भाषा और लिपि में क्या डिफरेंस होता है, तो यहाँ पर एक वर्ड समझा दे दोस्तों, पहले तो उसी को समझते हैं, फिर उसके बाद हम अपने टॉपिक पर आ जाएंगे। तो ध्यान समझिएगा दोस्तों, भाषा और लिपि। देखिए हम लिख दे रहे हैं भाषा क्या है दोस्तों, भाषा एक तरह समझते हैं लिपि है ना, यह इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा। लिपि क्या होता है दोस्तों, ध्यान समझिएगा। भाषा भाषा क्या होता है, तो भाषा एक तरह का माध्यम है। क्या है दोस्तों, याद कर लीजिएगा, एक एक तरह का माध्यम है, है ना, माध्यम है जो मनुष्य अपने विचारों को, विचारों या फिर भावों को, किसको दोस्तों, विचार या फिर उसके भावों को, है ना, बोलकर या फिर लिखकर बताता है। याद करती है दोस्तों, बोलकर या फिर लिखकर दूसरे को समझाता है या फिर बताता है ना, लिखकर बताता है, वही क्या होता है, वह वह होता है आपका भाषा होता है। याद कर लीजिएगा। भाषा की डिफिनीशन क्या है, भाषा एक तरह का माध्यम है जिसके द्वारा मनुष्य अपने, कौन मनुष्य ने बोलेगा, जानवर तो बोलेगा नहीं, मनुष्य जो होता है अपने विचारों बोलेगा, मतलब वो अपने लैंग्वेज बोलता है। मनुष्य अपने विचारों एवं भावों को बोलकर या लिखकर समझा दे या बता दे, वही क्या होता है, वो आपका भाषा होता है। ओके दोस्तों, ये भाषा की डिफिनीशन थी। अब हम समझते हैं भाषा लिपि क्या होता है। बहुत सारे फ्रेंड्स हैं, लिपि क्या होता है, लिपि के बारे में बता दे। लिपि क्या है, ध्यान समझिएगा, या पॉइंट याद करिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पूछता है कभी कभी तो, है ना। देखिए भाषा का जो एक हमने बताया था, भाषा तीन तरह के होते हैं, मौखिक भाषा, लिखित भाषा, सांकेतिक भाषा। तो मौखिक भाषा याद कर लीजिएगा, मौखिक भाषा को, मौखिक भाषा है ना, के लिखने के जो चिन्हों का प्रयोग, मौखिक भाषा का को लिखने के लिए लिखने के लिए जो चिन्ह प्रयोग कर, लिखने के लिए याद कर लीजिएगा, लिखने के लिए चिन्ह का प्रयोग करते हैं। किसका दोस्तों? चिन्ह का प्रयोग करते हैं, चिन्ह का प्रयोग करते वही लिपि होता है, याद कर लीजिएगा। प्रयोग करते हैं वही क्या है, वो आपका लिपि है, याद करिएगा। इसका डिफिनीशन है क्या है दोस्तों, मौखिक भाषा को लिखने के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग करते हैं वो क्या होता है, वह लिपि होता है। उम्मीद है आपको समझ में आ गया डिफरेंस भाषा और लिपि। भाषा क्या है, माध्यम है, क्या करता है, अपने मनोविचारों या भावों को एक्सप्रेस करता है, है ना। ये क्या है, लिपि क्या होता है, ये मौखिक भाषा को लिखने के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग करते हैं वो लिपि होता है। उम्मीद है आप लिपि और भाषा के बारे में आप समझ गए होंगे। चलिए इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा, स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। चलिए दोस्तों अब हम समझते हैं आगे के क्लास के बारे में। तो आप समझते हैं हम लोग दोस्तों, अब हम समझेंगे वर्ड या फिर अक्षर होता क्या है, इसको समझते हैं। ओके, तो आइए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। देखिए दोस्तों, वर्ड क्या होता है, यहाँ भी इंपॉर्टेंट है। वर्ड या फिर अक्षर दोनों का मीनिंग क्या है, एक ही होता है, याद करिएगा। वर्ड या फिर अक्षर क्या होते हैं, दोनों सेम होते हैं। कह रहा है कि भाषा का वह भाषा का वह छोटे से छोटा भाग है ना, देखिए ध्यान दीजिएगा, भाषा का ही होता है। किसका होता है दोस्तों, भाषा का होता है, इसलिए आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है। कह रहा है क्या, भाषा का वह छोटा सा छोटा भाग जिसके टुकड़े ना हो सके, मतलब ब्रेक नहीं कर सके। किसको दोस्तों, टुकड़े नहीं हो सके, टुकड़े नहीं हो सके उसे क्या कहते हैं, वर्ड या फिर अक्षर कहते हैं। हैं। कह रहा है क्या दोस्तों, भाषा का वह छोटा सा छोटा भाग जिसके हम टुकड़े नहीं कर सकते हैं। टुकड़े का मतलब क्या है, ब्रेक, टुकड़े ना हो, वही क्या होता है, वो आपका अक्षर या फिर लेट आपका वर्ड होता है। ओके, जैसे एग्जाम्पल में अ, अब बताओ दोस्तों अ को ब्रेक कर सकते हैं क्या? ब्रेक तो नहीं कर सकते हैं। जैसे मैं पूछ दूं राम है, राम को यदि हम ब्रेक करें तो ऐसे लिख सकते हैं दोस्तों, कैसे, राम प्लस म लिख सकते हैं, लिख सकते हैं कि नहीं? इसको तो हम ब्रेक कर सकते हैं, मतलब तोड़ सकते हैं। अब ये ध्यान दीजिएगा, अक्षर को क्या तोड़ सकते हैं? नो, इसलिए इसको तोड़ नहीं सकते हैं, ब्रेक नहीं कर सकते, टुकड़े नहीं कर सकते हैं, काट नहीं सकते हैं, इसलिए क्या वह अक्षर है। आपको उम्मीद है समझ में आ गया डिफिनीशन। जैसे आ, ई ना, ई, ये सब क्या है, ये आपके वर्ड होते हैं, अक्षर होते हैं, याद कर लीजिएगा दोस्तों, इंपॉर्टेंट था। नेक्स्ट पॉइंट समझते हैं कि भाषा की सबसे छोटी इकाई है, ये हमेशा पूछा जाता है, पूछा जाता है कि भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है। क्वेश्चन है, पूछेगा क्या है, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या है? छोटी इकाई में ध्यान दीजिएगा, सबसे छोटी इकाई जो होता है दोस्तों उसी को बोलते हैं वर्ड बोला जाता है, इंपॉर्टेंट है, या फिर अक्षर ऑप्शन में दिया रहेगा, दोनों टिक कर कर आ जाएंगे, इनमें से कोई रहेगा। ओके, तो भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या होता है, वर्ड होता है, आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन यहां से बन जाता है। अब समझ गए कि वर्ड तो समझ में आ गया कि भाषा का छोटा सा भाग है जिसके टुकड़े नहीं करते हैं, वही तो अक्षर होता है।
यह क्या होता है, ये सबसे भाषा की सबसे छोटी इकाई होती है। अब इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में समझ लेते हैं, जैसे इसकी विशेषताएं क्या होती है उसके बारे में समझते हैं। तो विशेषताएं क्या होता है दोस्तों, यहाँ समझेंगे। देखिए एक पॉइंट है, कह रहा है क्या, यह एक ऐसी इकाई है जिसके टुकड़े नहीं होते। सबसे पहला पॉइंट इतनी हो गया। दूसरा क्या है, ये भाषा की सबसे छोटी इकाई है, दूसरा कैरेक्टरिस्टिक। तीसरा क्या है, इसके योग से शब्द बनता है। मतलब क्या है दोस्तों, जो शब्द बनेगा तो वर्ड को मिलाकर बनता है। किसको दोस्तों, वर्ड जो होता है वर्डों को मिलाएंगे, मिलाकर ही क्या बनते हैं, शब्द बनते हैं, जो कि हमने बता दिया है वर्ड के, है ना। वर्ड को मिलाएंगे तो शब्द बनेगा। जैसे देखिए एग्जाम्पल समझाएं तो आपको और अच्छा क्लियर हो जाएगा। जैसे सपोज करिएगा अ हो गया और एक वर्ड ले लेते हैं आपका, सपोज कर लेते हैं अ में हम म जोड़ते हैं, है ना, ये एज्यूम करिएगा। फिर आपका प्लस न जोड़ते हैं। देखिए ये दोनों क्या है, इस तरह का वर्ड है। वर्ड में क्या होते हैं ध्यान समझिएगा, जो अल्फाबेट, इसको इंग्लिश में बोलते हैं अल्फाबेट, ओके। तो जो वावेल होता है बच्चों मेरे, वावेल का मतलब स्वर भी और व्यंजन भी, दोनों को मिलाकर ही वर्ड होते हैं। कितने होते हैं दोस्तों, इसकी संख्या बावन होता है, याद कर लीजिए। कितने होते हैं दोस्तों, संख्या कितनी होती है, तो बावन इसकी संख्या होती है, याद कर लीजिएगा, है ना। जिसमें से व्यंजन व्यंजन होते हैं और आपके स्वर होते हैं। स्वरों की संख्या और व्यंजन की संख्या अभी हम आपको बताएंगे भी है। फिलहाल में आप कमेंट बॉक्स में पिन करिएगा कितने, हमने तो बता दिया कि आपके इतने होते हैं टोटल। वर्ड का मतलब क्या है, व्यंजन प्लस स्वर, याद करिएगा, पूछता है स्वर प्लस व्यंजन को मिलाकर ही आपका वर्ड बनता है या फिर अक्षर होता है, याद करिएगा दोस्तों, है ना। इसकी संख्या कितनी है, बावन होती है। उनमें से कितने स्वर होते हैं, कितने व्यंजन होते हैं, ये आपके लिए होमवर्क है, आप कमेंट बॉक्स में पिन करिए। तब तक मैं आगे बता रहा हूं, इसकी मीनिंग समझा रहा हूं। देखिए दोस्तों, ये आपके क्या है, एक वर्ड है आपका अ है, एक अक्षर म है, एक अक्षर आपका न है। अब इसको हम मिला देते हैं, मिलाने के बाद क्या बनेगा, देखिए ऐसे बनेगा अ म न। अमन क्या है, एक तरह का शब्द है, है ना। क्या बन गया दोस्तों, ये शब्द है। यही कहते हैं क्या, वर्णों के मेल को ही शब्द कहा जाता है। मतलब अक्षरों को मिलाकर जिनका सार्थक मीनिंग निकलता है, सार्थक का मतलब है जिनकी मीनिंग निकले, वो ऐसे शब्द को सार्थक बोला जाता है। तो शब्द सार्थक हो तो उसको बोलते हैं क्या, शब्द बोला जाता है। यही क्या है दोस्तों, इसके योग से क्या बनता है, शब्द बनता है, जैसे कि हमने बता दिया है। ओके, तो आइए अब कुछ दूसरा डिस्कस कर लेते हैं। अब हम शब्द को समझते हैं। समझ तो गए कि वर्ड क्या होता है। वर्ड क्या होता है, छोटी सी इकाई होती है भाषा की जिसके टुकड़े नहीं करते हैं। ओके, अब हम समझते हैं शब्द क्या होता है दोस्तों। तो शब्द की डिफिनीशन है अक्षरों के योग से, मतलब वर्ड है, वर्ण या फिर अक्षरों के योग से बनने वाले ध्वनि समूह को शब्द कहते हैं, जिनका मीनिंग, जिनका अर्थ क्या है दोस्तों, शब्द सार्थक निकले। कैसा हो, न कि ऐसे लल्लू पंजू जैसा, है ना, सार्थक अर्थ दे तभी उसको शब्द बोलेंगे। जैसे देखिए दोस्तों, जैसे मैं मान लूं एक वर्ड लिख रहा हूं और लिख रहा हूं, एक वर्ड सपोज कर रहा हूं अभी समझाने के लिए, मान लेते हैं कि हाँ लिख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर लेते हैं, जैसे अभी एग्जाम्पल भी लिया था, है ना, ऐसे तो क्या बना के मिला है दोस्तों, अमन बना दिए, है ना, ये है सार्थक मीनिंग है। अब जैसे मैं कह दूं, अब एक ऐसे वर्ड लूं जिनके मीनिंग ही नहीं हो, मतलब उसका अर्थ ही नहीं हो, जिसको बोलते हैं निरर्थक शब्द, ऐसे शब्द को भी हम लेंगे। जैसे कोई ले लेते हैं, जैसे मान लेते हैं कि अब कोई नंबर लेते हैं, जैसे अ धन स ले लेते हैं, है ना, कोई नंबर ले लेते हैं, चलो कोई ले लेते हैं, ऐसे मान लेते हैं कि चलिए ये आपका अन ले लेते हैं ना, अ प्लस न बनाएंगे तो अन होगा। तो अन क्या होता है, एक तरह का शब्द ही है, बट इसके यदि फिक्स फिक्स मीनिंग निकल गया तो आपको फिक्स बोल देंगे। ओके, तो यही था आपको समझाने के लिए, क्योंकि हम आगे समझेंगे भी। जैसे एग्जाम्पल में क्या है दोस्तों, आना, जाना, रात, दिन, इनकी मीनिंग है, हमको पता होती है, इसलिए शब्द बोलते हैं। अब समझते हैं हिंदी भाषा में कुछ पॉइंट याद कर लीजिएगा। याद क्या करना है दोस्तों, हिंदी भाषा में जो बोला जाता है या लिखा जाता है वह भाषा पूर्णतः वैज्ञानिक होता है। कैसी होती है तो पूछता है भाषा की कैरेक्टरिस्टिक्स में क्या हुआ, वैज्ञानिक रूप से होता है। याद करिए, हमने बताया अभी तक भाषा की डिफिनीशन। एक ध्वनि के लिए इसमें एक ही चिन्ह है, और करा इसकी सबसे बड़ी विशेषता यह है कि इसमें उच्चारित ध्वनियां अंकित होती है। किसमें, शब्द में सबसे बड़ी खासियत क्या है दोस्तों, उसको बोलने के लिए हमको ध्वनि यूज होता है, मतलब साउंड उसमें होता है। क्या होता है दोस्तों, साउंड। जैसे मैं बोल रहा हूं, जैसे मैं बोलूं आम, क्या बोलूं दोस्तों, आम। आपको समझाऊं आम, तो आ में देखिए आप अपनी मुख क्या है उसको ओपन कर दे रहे हैं ना, जिह्वा को, और अपना जो वे वर्ड है आ बोल रहा हूं, तो आ क्या है, एक वर्ड है, मतलब एक अक्षर है, म भी अक्षर है, इन दोनों को मिलाकर आम बनाया गया है। तो यही कह रहा है ध्वनियां क्या होती है, उच्चारित होती हैं, मतलब साउंड उसमें होता है, इसलिए भाषा की सबसे बड़ी कैरेक्टरिस्टिक्स हो जाती है, याद कर लेनी है। अब हम समझते हैं दोस्तों वाक्य क्या होते हैं, इसको समझते हैं। जैसा कि हमने समझ लिया शब्द हो गया, वर्ड से शब्द बना, अब शब्द से अब बनेंगे कुछ दूसरा चीज। देखिए क्या बनेगा, याद करिएगा। करा वाक्य क्या होता है, सार्थक शब्दों का ऐसा समूह जिनका कोई अर्थ हो, है ना। मतलब क्या है, शब्दों को मिलने से ही वाक्य बनता है जिनका अर्थ हो। क्या हो दोस्तों, कुछ अर्थ निकले, है ना, तो वो क्या होते हैं, आपके वाक्य होते हैं। ऐसे भाषा में भी कर सकते हैं, भाषा में भी कर सकते हैं जिनका अर्थ निकले, नहीं आएगा ऑप्शन में तो कोई दिक्कत नहीं, याद करिएगा शब्द में, याद करिएगा दोस्तों। देखिए आपको हम लिख दे रहे हैं, आप समझ लीजिएगा क्या क्या होती है पॉइंट। देखिए दोस्तों, समझाने के बारे में बताएं आपको, थोड़ा सा जूम आउट करके समझाएं तो और अच्छा समझ में आएगा। देखिए तीन चीजें हैं इसमें। एक पॉइंट है आपका वर्ड, वर्ड के मिलने से मिलाएंगे तो शब्द बनेगा, याद करते जाइएगा, शब्द बनेगा। क्या बनेगा दोस्तों? शब्द या फिर अक्षर कहेंगे ऐसे, ये अक्षर। ओके, अक्षर या शब्दों को मिलाएंगे तो मिलाने पर क्या बनता है आपका, ये शब्द बनेगा। फिर शब्दों को जब मिलाते हैं, मिलाने का मतलब जोड़ते हैं, शब्दों को जोड़ते हैं, क्या बनेगा दोस्तों? वो आपका वाक्य बनता है। क्या बनता है दोस्तों? वाक्य बनता है, जिनका मीनिंग निकले, जिनका कोई अर्थ हो, सार्थक हो भी। कैसा दोस्तों? सार्थक हो तो वही हम बोलेंगे आपका वाक्य, अदरवाइज वो आपका बस शब्द ही रह जाएगा। जैसे मैं कहूँ, एक वर्ड ले रहा हूँ, जैसे अ म न है ना, एक कहूँ कहूँ कि प, यहाँ पर लिख देना, एक वर्ड लिख रहा हूँ हिंदी, एक वर्ड लिखूं पढ़ाता है, एक लिख दूं पढ़ाता है ना। देखिए एक शब्द क्या है दोस्तों, यहाँ पर अमन है, एक शब्द है हिंदी है, एक शब्द है आपका पढ़ाता, एक है है। अब इसको मिलाने पर क्या बना, अमन हिंदी पढ़ाता है। ये क्या है दोस्तों, एक तरह का सेंटेंस बन गया जिसको बोलते हैं वाक्य। यही है, शब्दों को जोड़ते हैं। देखिए एक शब्द को इसको जोड़े, इसको जोड़े, इसको जोड़े, बन गया क्या, ये आपका कंप्लीट अर्थ दे रहा है, मीनिंग निकल रहा है, इसलिए इसको वाक्य बोलेंगे। जैसे मैं दूसरा एग्जांपल ले लूं, आम, जैसे सपोज आम, आम कोई ले रहा, आम घर, मैं ऐसे लिख दे रहा हूं आम घर। मैं पूछूं ये बताओ सेंटेंस है, देखिए आम घर, आम घर क्या है, आम घर का मतलब क्या है, एक तरह का, जैसे मैं आम घर कैसे लिख दूं, का, आम घर का, ऐसे कर दूं, आम घर का, पता नहीं आम घर का मतलब क्या है, मीनिंग निकल रहा है कुछ, कंप्लीट तो सेंस नहीं दे रहा है ना, इसलिए इसको सेंटेंस नहीं देंगे नाम है। ओके, यही समझाना था दोस्तों कि वाक्य उसे कहते हैं जिनकी कंप्लीट मीनिंग निकले, जिनका कोई अर्थ होता है। ओके, ये आपने समझ लिया। अब हम समझते हैं लिपि किसे कहते हैं। जैसा कि हमने बताया भी था, लिपि का मतलब क्या होता है दोस्तों, भाषा के लिखने के तरीके। क्या है दोस्तों, कौन सा भाषा, वो भी मौखिक भाषा, याद करिएगा मौखिक, मौखिक का मतलब है जो बोलते हैं, है ना। मौखिक भाषा के लिखने को, भाषा के उच्चारित स्वरूप को लिखने के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग करते हैं उन्हीं ही लिपि कहा जाता है, जैसा कि हमने आपको बताया भी था। ओके, तो ये थे सारे दोस्तों, आपको समझ में आ गया कि लिपि क्या होती है, भाषा क्या होता है और वर्ण क्या होता है, इन सभी के बारे में आपने सीखा। तो समराइज के रूप में रिकॉल कर दें दोस्तों कि वर्ण क्या है, भाषा की वह छोटी से छोटी इकाई जिन्हें टुकड़े नहीं करते हैं उन्हें अक्षर या वर्ण कहते हैं। इसकी सबसे छोटी इकाई क्या होती है? वर्ण ही होती है भाषा की, याद कर लीजिएगा। अब शब्द क्या होता है? वर्णों के मिलन से या फिर अक्षरों के मिलने से क्या बनता है? भाषा बनता है। ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, है ना दोस्तों। अब समझते हैं वाक्य क्या होता है। भाषा के सार्थक समूह को ही वाक्य कहा जाता है। भाषा के सार्थक समूह, समूह का मतलब मिलना। जब हम भाषा को एक या दो भाषा को जोड़कर एक कंप्लीट सेंस देने वाला चीज जो लिख देते हैं वो आपका हो जाता वाक्य, है ना। लिपि क्या होती है? मौखिक भाषा को लिखने के लिए जिन चिन्हों का प्रयोग करते हैं उन्हें लिपि कहा जाता है। इतना सारा चीज हमने आज सीखा। ये एक एक वर्ड इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा। ओके, तो इसी तरह से क्वेश्चन आपको बनते हैं। ओके, तो I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा दोस्तों। यदि लगा होगा अच्छा तो ज़रूर शेयर करिएगा अपने फ्रेंड सर्कल में, और पहली बार विजिट कर रहे हैं ALPINE CLASSES को तो ज़रूर उसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बगल में बेल आइकन है प्रेस कर लीजिएगा ताकि हर प्रकार के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और सबसे पहले हमारी वीडियो को वॉच कर सके। जैसा कि हम लोगों का मोटो भी है, your patience is your power. Thank you very much.